Hello friends, आज हम unboxing करने वाले हैं प्रेस्टीज के O T G की। तो फ्रेंड्स, आप O T G समझते होंगे, oven, toaster और ग्रिल। तो फ्रेंड्स, ये जो है हमारा नाइनटीन लीटर का है और इसका मॉडल नंबर जो है P O T G one nine P C R. Friends, ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। तो आइए फ्रेंड्स, हम इसकी unboxing स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं कहना चाहूँगी फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल्स पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल्स को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए हमने इसको ओपन कर लिया है। अब हम निकाल के आपको दिखाते हैं O T G को। फ्रेंड्स, ये कंपनी जो है हमारी प्रेस्टीज की बहुत ही अच्छी है और इसके प्राइस भी बहुत ही अच्छे हैं, जिसको हमने इजीली ख़रीद भी लिया है। तो ये हम आज ही न्यू ईयर पर बाय करके लेकर आए हैं। तो हमने इसको बॉक्स से बाहर निकाल लिया है, बाकी की इसकी जो सील्स है वो हम निकाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये इसका प्लग है और इसके साथ जो है फ्रेंड्स एक आती है रेसिपी बुक, जो इसके ऊपर ही लगी हुई है, आपको दिख भी रही होगी। तो अभी मैं आपको बता देती हूँ निकाल करके। तो अभी हम पहले O T G को बाहर निकाल लेते हैं। ये है रेसिपी बुक, इसमें बहुत सारी रेसिपी है, आप जो भी इसमें बनाना चाहते हैं वो सब रेसिपी इसमें दी गई है। तो ये देखिए, हम इसको आपको ओपन करके दिखाएंगे। फ्रेंड्स, इसके बारे में मैं आपको एक ख़ास बात बता देती हूँ। आपको इसके जो टॉप है, इसके टॉप पर कुछ भी नहीं रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की होता है। तो फ्रेंड्स, आप ध्यान रहे O T G के ऊपर आप कुछ भी ना रखें। तो इसके साथ जो हमारा यहाँ पर ग्रिल के लिए आया है, जिसमें आप कबाब बना सकते हो, ग्रिल कर सकते हो चिकन वगैरह। और एक यहाँ पर हमारे पास स्टैंड आया है, जिसको हम बाहर निकालने के लिए यूज़ करेंगे। ये ट्रे आई है जिसमें हम बिस्किट वगैरह को बेक कर सकते हैं या पैटीज, समोसा, जो भी आपको बेक करना है। तो यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे। देखिए इसमें कितने सेक्शन दिए हुए हैं। फ्रेंड्स, ये इसकी सबसे नीचे की ट्रे है। जो भी इसमें गंदगी वगैरह या जो भी हम बेक करेंगे कुछ भी गिरेगा तो वो इस सिल्वर ट्रे पर गिरेगा। और ये जो ट्रे है ब्लैक वाली, इस पर हम कोई भी बेक कर सकते हैं, बिस्किट बेक करेंगे या समोसे बेक करेंगे या पफ बेकरी की जो भी चीज़ें आप बेक करनी है तो आप इस ट्रे में करेंगे। और यहाँ पर जो ये हमारी जाली दी हुई है, इसको हम ग्रिल कर सकते हैं। ग्रिल में हम यहाँ पर चिकन ग्रिल कर सकते हैं, कबाब कर सकते हैं। तो इसको हम इस तरह से लगाएंगे। और ये इसका स्टैंड है जिसको हम इस तरह से पकड़ के निकाल लेंगे। और ये स्टैंड जो है हमारा ट्रे पकड़ने का है, इसको हम ट्रे को इस तरह से निकालेंगे क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है जब हम बेक करते हैं। तो ये स्टैंड हमारा निकालने के लिए दिया हुआ है। और यहाँ पर हमारा दिया है इसमें, जैसे हम चिकन तंदूरी करते हैं तो हम इसको इस तरह से स्टिक में लगाएंगे और बीच में हम लगा देंगे चिकन। तो दोनों साइड से हम इसको स्क्रू की हेल्प से टाइट कर देंगे।
तो ये इसके लिए दिया हुआ है। यहाँ पे इस तरह से हम इसको टाइट करेंगे। तो फ्रेंड्स इसको बोलते हैं रोटेस्टेरी स्पीड। इसमें आप कुछ भी फंसा करके, जैसे चिकन को आप पूरा अक्खा साबुत का साबुत तंदूरी करेंगे तो ये उसी के काम में यूज़ में आएगा। आप इसमें जैसे चिकन टिक्का या आपको पनीर टिक्का बनाना है वो भी आप इसमें लगा सकते हैं और ये इस तरह से फिट होगा। ये देखिए फ्रेंड, पहले हमें उस साइड लगाना है, फिर यहाँ से हम इसको अटैच कर देंगे। तो इस तरह से ये हो जाती है इसकी ग्रिल रैंक। और ये है स्टैंड हैंडल जो हमें निकालने के यूज़ में काम आएगा। ये देखिए इस तरह से निकालेंगे जब ये रोस्टेड हो जाता है। और ये है हमारी बेकिंग ट्रे। अगर आप केक बनाएंगे तो आप इसमें अंदर केक पेन भी रख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स इसमें ये दिया हुआ है आपका टेम्परेचर, इसमें आप टेम्परेचर सेट कर सकते हो कितने डिग्री पे आपको बनाना है। जैसे यहाँ पे आपको हंड्रेड पे बनाना है या वन फिफ्टी पे, यहाँ पर हम इसको सेट कर सकते हैं टेम्परेचर को। यहाँ टू हंड्रेड है और टू हंड्रेड फिफ्टी है। अगर आप वन एटी डिग्री पे बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसको ला के रोक देंगे। और सेकंड नंबर का हमारा यहाँ पे दिया हुआ है सिलेक्टर पावर, यानी कि आपको इसमें कितना जो हीट है हीटर चाहिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक बिंदु है, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही रोड इसमें काम करेगी और यहाँ पे साइड वाली काम करेगी। अगर आपको ऊपर नीचे दोनों का ऑन करना है तो आप यहाँ पे करेंगे, और आपको वन लेफ्ट वाली करनी है यूज़ तो आप यहाँ से आएंगे। और यहाँ पर मिलेगी हमें प्रीहीट करने के लिए, पूरे O T G को प्रीहीट करते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे, सारी रोड इसमें ओपन हो जाती है। तो अब यहाँ पर हमारा लास्ट वाला दिया है टाइमर। टाइमर में आपको कितने मिनट पकाना है या बेक करना है तो यहाँ से हम टाइमर सेट करेंगे। जैसे यहाँ टेन मिनट है, ट्वेंटी है, और इसमें दिया हुआ है थर्टी है, फोर्टी है, फिफ्टी है। लास्ट इसमें साठ मिनट का है, यानी कि एक घंटे के लिए आप कुछ भी बेक करते हैं तो वो यहाँ पर आप लेकर आएंगे। पाँच मिनट के लिए करेंगे तो हम यहाँ पर स्टार्टिंग में जो ये नंबर दिया हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इसका टाइमर हटेगा तो
तो इसमें एक आवाज़ आएगी फ्रेंड्स, आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर टाइमर हमारा कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, good bye friend.